नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम लोग वर्ग नौ के अंतर्गत संख्या पद्धति में अपरिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर दिखाना सीख रहे हैं। पूर्व की कक्षा में हमने संख्याओं के बारे में जानकारी ली है एवं एक अपरिमेय संख्या रूट टू को भी संख्या रेखा पर दर्शाना सीखा है। आइए आज उसी को थोड़ा आगे बढ़ाएंगे। अभी हम लोग सीखते हैं रूट टू के अलावे कोई दूसरी परिमेय संख्या जैसे रूट थ्री, रूट फाइव इत्यादि को संख्या रेखा पर दिखाना। बच्चों, जैसा कि आप पूर्व से जानते हैं, संख्या रेखा पता हो गया है अच्छे से हम लोगों को। आइए जीरो से शुरू कर लेते हैं। दाहिने तरफ पॉजिटिव नंबर को रखते हैं, हमेशा बराबर दूरी पर। आप स्केल की सहायता से बनाएंगे अपनी नोटबुक पर। आप नोटबुक पर साथ साथ में करते चलिए तो ज़्यादा अच्छे से हम लोग सीखेंगे। इस संख्या रेखा पर हम लोग अभी सीख रहे हैं अपरिमेय संख्या रूट थ्री को दर्शाना या दिखाना। जैसे रूट टू को हमने दिखाया था तो लंब और आधार के जगह पर क्या लिए थे, एक और एक। अब आप खुद से सोचिए, हर बार आपको खुद से ही सोच के करना है। प्रत्येक एक अपरिमेय संख्या को हम यहाँ नहीं दिखा सकते हैं, हम एक दो उदाहरण के रूप में दिखाएंगे, बाकी आपको खुद से करना है कि कैसे करें। तो रूट थ्री को यदि हम कर्ण के रूप में लेना होगा तो बताइए लंब और आधार के रूप में क्या क्या रखेंगे कि कर्ण के रूप में रूट थ्री आ जाएगा। आप खुद से तोड़िए। अभी हम लेके चल रहे हैं रूट टू और वन को। ऐसा इसीलिए क्योंकि रूट टू तो हम लोग सीख चुके हैं और एक इकाई तो आसानी से कहीं से प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए हम मिलकर संख्या रेखा पर दिखाते हैं रूट थ्री को। यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी आपको पता है एक इकाई। रूट टू दिखाना आप सीख गए हैं, तो चले हम लोग रूट टू दिखा लेते हैं। 90 डिग्री बना लिए, जितना बड़ा एक इकाई है उतना ही बड़ा एक इकाई इस पर ले लिए और इसे मिला दिए। ये आपको मिल गया रूट टू।
अब यहाँ के बाद क्या करेंगे, अब हमें इसे ही आधार के रूप में लेना है। जब रूट टू को हम आधार के रूप में लेंगे तो फिर लंब बनाने के लिए आप बताइए कितने का कोण बनाना होगा आपको? नब्बे डिग्री का आता है आपको बनाने, बिल्कुल बना लीजिएगा। और बना लेने के बाद जब आधार हम रूट टू लिए हैं बच्चों, तो लंब के रूप में कितना लेना पड़ेगा हमको? एक। एक इकाई कहाँ से उठाएंगे? कहीं से भी, या तो इसको माप लीजिए या इसको माप लीजिए या इसको मापिए, सब जगह एक इकाई है और इतना ही बड़ा इस पर हम लोग काट लेंगे। जहां बिंदु बनाइए, आप चाहें तो नामकरण कर सकते हैं ओ ए बी, ऐसा कुछ भी। ओ एवं ए को मिला देंगे। अब जरा ध्यान दीजिए, यहाँ एक ट्रायंगल बन रहा है ओ ए सी। किस प्रकार का ट्रायंगल है बच्चों? समकोण त्रिभुज है। आधार के रूप में रूट टू है और लंब के रूप में हमने कितना लिया है? एक। तो आप बताइए इस समकोण त्रिभुज का जो कर्ण होगा ओ ए, इसका मान कितना होगा? बिल्कुल ठीक, पाइथागोरस प्रमेय आपको पता है रूट थ्री। और हम लोग ढूंढ किसे रहे थे? रूट थ्री को ही। जब ये मिल गया तो इसे हमें दिखाना है कहाँ? संख्या रेखा पर। तो आइए हम इसे लेकर संख्या रेखा तक पहुंचते हैं। इसके लिए आप क्या करेंगे, अपने प्रकार का मुंह खोलेंगे, मूल बिंदु से एक की ओर रखेंगे और इस प्रकार से घुमा देंगे। आप देखेंगे कि इस प्रकार का एक चाप बन रहा है। ये चाप जहां पर काटेगा संख्या रेखा को, इसी बिंदु को हम लोग कहेंगे रूट थ्री। आप चाहें तो इसका एक नामकरण कर सकते हैं। चलिए डी दे दिया है और इसे आप चाहें तो इस प्रकार रूट थ्री लिख सकते हैं। हम ऐसा भी कह सकते हैं कि बिंदु डी किसे दिखा रहा है? रूट थ्री को दिखाता है। जब आप रूट टू को दिखाना सीख गए हैं तो रूट थ्री भी काफ़ी आसानी से इस प्रकार दिखा सकते हैं। हम चाहेंगे कि आप अभ्यास करें, शुरुआत में गलती हो सकता है, इसीलिए आप अधिक से अधिक अभ्यास करें। एक तरीका तो ये हो गया आपका। एक और भी तरीका हो सकता था कि हम रूट टू को यहाँ पर ले आएं और यहाँ से फिर से एक खड़ा कर लें। आप देखिए करके, आइए हम आपको हिंट दे देते हैं बहुत तेजी के साथ। आप एक ही संख्या को दो तीन प्रकार से करके देखिए, हर बार आपको बिंदु वहीं पर मिलेगी। रूट थ्री को ही दिखाने के लिए एक दूसरी विधि आपको बताते हैं। संख्या रेखा बनाइए, मूल बिंदु लीजिए, संख्याओं का नामकरण कीजिए और उसके बाद जिस प्रकार आप रूट टू को दिखाते हैं, रूट टू को आप रूट टू दिखा लीजिए।
ये आपका मिल गया रूट टू। यहाँ पर पुनः से 90 डिग्री का एक खड़ा कर लीजिए और अब ये वाला जो मान है ये आपका रूट टू हो गया। यहाँ से एक पुनः काट लीजिए और अब यहाँ से एक चाप बना लीजिए। चलिए चाप को हम डॉटेड लाइन से दिखा देते हैं, आपके लिए ज़्यादा आसान हो जाएगा। ये जो बिंदु मिला इसे ही हम कह रहे हैं रूट थ्री। हम आपको तेजी से सिर्फ एक हिंट दिए हैं, आप इसकी सहायता से दोनों प्रकार से अपनी अभ्यास पुस्तिका पर रूट थ्री को संख्या रेखा पर जरूर दर्शाकर देखें। और जब हम रूट थ्री सीख जाएंगे तो इसी प्रकार एक और हम आपके साथ करेंगे रूट फाइव को दर्शाना। आशा है बच्चों आप इसका प्रैक्टिस करेंगे। तो आइए हम मिलजुल कर इस बार बात करते हैं रूट फाइव का। रूट फाइव को संख्या रेखा पर दिखाना। अब धीरे धीरे आप हमारा सहारा छोड़िए और खुद से तय कीजिए कि जब रूट फाइव को दिखाना है तो इसके लिए हम समकोण त्रिभुज का लंब और आधार कितना लें कि आसानी से हो जाएगा। तोड़िए इसे दो भागों में, खुद से कीजिए, सोचिए, बिल्कुल आसान है। इसके लिए अगर हम दो ले लें और एक ले लें तो पाइथागोरस प्रमेय से देखिए क्या हो जाएगा, दो दूनी चार और एक का स्क्वायर एक, चार एक पाँच, बिल्कुल कर्ण के रूप में आपको रूट पाँच मिल जाएगा। तो अब दो और एक तो लेना बहुत आसान है क्योंकि ये पूर्ण संख्याएं हैं। तो आइए आप भी साथ साथ करते चलिए। अपनी अभ्यास पुस्तिका पर एक सीधी लाइन ड्रॉ कीजिए जिसे हम नंबर लाइन कह रहे हैं, मूल बिंदु, और यहाँ से एक समान दूरी पर इस प्रकार से संख्याओं को अंकित कर लें। प्रयास करें कि ये जो दूरी आप ले रहे हैं ये हमेशा बराबर हो और संख्या रेखा से तो आप पूर्व परिचित हैं, सावधानी बताने की आवश्यकता नहीं है। बताइए रूट पाँच को दिखाने के लिए क्या करें हम? बेस में दो और लंब में एक, आइए ले लेते हैं। तो दो कहाँ से कहाँ होगा बच्चों? चलिए यहाँ जीरो से शुरू करते हैं, एक, एक और जाएंगे तब हो जाएगा दो। यहाँ जो बिंदु है इस पर आपको लंब बनाना है, कैसे भी बना सकते हैं, आपको 90 डिग्री बनाने आता है। बना लेने के बाद जब यहाँ 90 का कोण बन गया तो देखिए आधार हमने लिया है कितना, दो।
और लंब के रूप में हमें लेना है एक। कैसे लेंगे एक? बिल्कुल प्रकार का मुंह खोलिए, कहीं से भी एक इकाई माप लें आप, सब जगह इकाई बराबर ही है, और उतना ही बड़ा मुंह करके एक इकाई इस पर काट लें। इस प्रकार आपको एक बिंदु प्राप्त होगा। चलिए कुछ नामकरण कर देते हैं बिंदु का, ओ, ए और इसे ले लिया हमने बी के रूप में। अब क्या करेंगे, इसके बाद की प्रक्रिया आपने सीखी है। मूल बिंदु से हम बिंदु ए को मिला देंगे। बताइए क्या हुआ, आपका आधार दो हुआ, लंब एक हुआ, तो ये कर्ण कितना होगा? लगाइए पाइथागोरस प्रमेय, मान अपने आप आपको निकल के आ गया कितना, रूट पाँच। अब क्या करेंगे, जब हमें लंबाई पता हो गई कि रूट पाँच इतना होता है, तो इसे ही हमें लेकर चल जाना है कहाँ, संख्या रेखा पर। तो बच्चों प्रकार का मुंह खोलिए, रूट पाँच की लंबाई लीजिए और इसे आप संख्या रेखा तक पहुंचाइए। आपको इस प्रकार का एक अर्क मिलेगा, चाप मिलेगा। ये चाप संख्या रेखा पर जिस बिंदु से मिल रहा है, मान के चलिए बिंदु सी से मिला, तो ये जो बिंदु सी है यही आपका हो गया कितना, रूट पाँच। आप बनाने के बाद डायग्राम काफ़ी साफ सुथरे ढंग से कंस्ट्रक्शन बनाइए और आप यहाँ लिख सकते हैं कि बिंदु सी रूट पाँच को दर्शाता है। प्यारे बच्चों, हम लोग साथ में मिलकर रूट टू, रूट तीन और रूट पाँच को दर्शाना सीखे हैं। अब आप स्वयं से अकेले खुद से संख्याओं को लीजिए, जैसे आप रूट आठ, रूट दस, रूट सात, इस प्रकार की बहुत सारी अपरिमेय संख्याओं को खुद से अपने अभ्यास पुस्तिका पर दिखाने का प्रयास करें। जितना अधिक अभ्यास कीजिएगा उतना परफेक्ट आपको बनाने आएगा, संख्या रेखा पर बिंदु ढूंढने आएगा। जब हम लोग अपरिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर दिखाना सीख गए हैं तो आइए एक मज़ेदार डायग्राम और बनाते हैं साथ में मिलकर। प्यारे बच्चों, हम लोग जो सीख रहे हैं संख्या रेखा पर अपरिमेय संख्या को दिखाना या दर्शाना, इससे भी काफ़ी सुंदर पैटर्न, काफ़ी सुंदर आकृति बनाई जा सकती है। आइए हम करके देखते हैं। आप खुद से नोटबुक पर अपने घर पर करें, इसको एक बार पहले देख लें। हम लोग क्या करेंगे कि अपरिमेय संख्या को एक ही साथ रेगुलर दिखाएंगे, रूट टू को, रूट थ्री को, रूट फोर को, रूट फाइव को, और फिर देखिए किस प्रकार की आकृति बनती है। तो आपको तो पता है संख्या रेखा लेना है। चलिए मूल बिंदु एक इकाई और आगे दो इकाई, तीन इकाई और इस प्रकार से। तो सबसे पहले रूट टू को दिखाइए, कैसे दिखाते हैं हम लोग? बिल्कुल यहाँ पर 90 का बनाएंगे और जितना बड़ा ये हो उतना ही बड़ा यहाँ से काट लेंगे। चलिए यहाँ पर बन गया, ये आपका हो गया रूट टू। अब इसी पर पुनः से 90 डिग्री बनाइए और एक इकाई फिर से काट लेंगे हम लोग, तो ये हो गया आपका रूट थ्री। हम लोग चूंकि पहले देख चुके हैं इसलिए थोड़ा तेज़ी से हम आपको बता रहे हैं। ये रूट टू को दिखाया हमने और ये हमने दिखाया है रूट थ्री को। अब इसी प्रक्रिया को और आगे जारी रखिए। यहाँ से फिर से एक 90 डिग्री बनाइए और एक इकाई काटिए और इसको मिला लीजिए। ये कितना होगा बच्चों बताइए खुद से। रूट थ्री आपका बेस में है और एक आपका लंब है, तो आपका कर्ण कितना हो गया? रूट फोर, मतलब कि दो। अब इसे और भी आगे बढ़ाइए आप, फिर से 90 डिग्री का एक एंगल बनाइए और इस पर फिर से एक इकाई काटिए और इसको बनाइए, ये बनेगा आपका रूट फाइव। और इस पर फिर से एक 90 डिग्री का एंगल बनाइए और फिर से एक इकाई काटिए, फिर मिलाइए और यह प्रक्रिया आप चलाते रहिए। इस प्रकार का आप देखेंगे कि एक स्पाइरल बनेगा, सर्पिल बनेगा। इसे हम लोग वर्गमूल सर्पिल का नाम देते हैं, वर्गमूल सर्पिल, स्क्वायर रूट स्पाइरल। आप खुद से अपनी कॉपी पर प्रकार की सहायता से और पेंसिल की सहायता से बराबर बराबर दूरी लेकर बनाएं। हमने तो ऐसे हाथ से बनाया है, आप उसको पेंसिल की सहायता और प्रकार की सहायता लेकर बनाइए। देखिए काफ़ी सुंदर सा एक पैटर्न, एक आकृति बनेगी और इसे ही हम लोग नाम देते हैं वर्गमूल सर्पिल का। तो बच्चों हम लोगों ने इस प्रकार अपरिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर दिखाना सीखा। परिमेय और अपरिमेय हम लोग बार बार कर रहे हैं। क्या इसका पता हम किसी और तरीके से लगा सकते हैं कि कौन सी संख्या परिमेय है और कौन सी संख्या अपरिमेय है? बिल्कुल पता लगा सकते हैं। उसके लिए एक तरीका है, उसको दशमलव में बदलना। तो आइए हम परिमेय और अपरिमेय संख्या का कुछ दशमलव निरूपण देखते हैं। पहले कुछ परिमेय संख्या का भिन्नात्मक संख्याओं का दशमलव निरूपण देखते हैं। प्यारे बच्चों, हम लोग अब कर रहे हैं वास्तविक संख्याएं और उनके दशमलव प्रसार। तो संख्या को दशमलव में भाग दे के आगे तक बढ़ाना बहुत पहले से आप जानते हैं। अभी हम कुछ उदाहरण के रूप में वास्तविक संख्याओं को लिए हैं। जैसे एक लिए हैं दस बटा तीन, एक है हमारा सात बटा आठ और एक है हमारा एक बटा सात।
तीनों ही स्थितियों में हम इनको भाग दे करके दशमलव के रूप में प्रसार करते हैं। देखते हैं क्या प्राप्त होता है। आइए हम करके देखते हैं। हमसे आगे आगे आप अपने अभ्यास पुस्तिका पर कीजिए। भाग तो आप खूब तेजी से दे सकते हैं। क्या मतलब है इसका? तीन से भाग लगाना कितना में बच्चों? दस में। आइए भाग देते हैं। कितनी बार लग जाएगा? तीन तिहाई का नौ। शेष कितना बचा? एक। तो आप जब भाग दे रहे हैं तो इसके शेष को भी आप लिखते चलें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस स्थिति में जो आपको प्राप्त हुआ है दस बटा तीन की स्थिति में इसका शेष क्या मिल रहा है और इसका भाजक क्या है। आइए, तो सबसे पहले हमको शेष कितना मिला? एक। अब जब आगे नहीं लगेगा तो क्या करते हैं? दशमलव दिया, फिर से जीरो, तीन तीरी की नौ, फिर से शेष कितना बच गया आपका? एक। आइए प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हैं। तीन तिरी की नौ और पुनः से आपका शेष कितना बच गया? एक। इस प्रकार आप देख रहे हैं कि इस स्थिति में दशमलव के बाद संख्याएं समाप्त नहीं हो रही है, बल्कि बार बार आ रही है और हर बार शेष रिपीट हो रहा है, एक आ रहा है और भाजक आपका इसमें कितना है? तीन। आइए इसी प्रकार इस स्थिति को जरा देखें। इसमें भी हम नोट करेंगे कि शेष कितना बचता है और भाजक कितना आता है। भाजक तो पहले से पता है आपको, आठ है इस स्थिति में। आइए भाग देते हैं। आठ से भाग देना है आपको सात में। कैसे पड़ेगा बच्चों? बिल्कुल आप आगे दीजिए। सबसे पहले हम दशमलव देंगे, यहाँ जीरो, आठ सत्ते छप्पन, आठ ही आठ ही चौंसठ, शेष कितना बच गया आपका? छः। तो हम लोग लिखेंगे छः। इसके बाद फिर शून्य कितनी बार लगेगा? आठ सत्ते छप्पन, शेष कितना बचा? चार, लिख लीजिए। फिर आ गया कितना? जीरो, आठ पाँच चालीस, शेष कितना बच गया आपका? शून्य। यानी पूर्ण रूप से ये अब और नहीं लगेगा, बिल्कुल शांत हो गया है। भाजक है इसका आपका आठ। अब जरा इस स्थिति पर गौर कीजिए, जब आपका भाजक हो सात, भाजक है आपका सात, तो पता लगाइए शेष क्या बचेगा। आइए भाग देते हैं। सात से भाग देंगे एक में, दशमलव जीरो एक बार तीन, सॉरी सात, शेष बच गया कितना? तीन। लिखिए शेष को नोट कीजिए, तीन, सत चौका अट्ठाईस, शेष आपका बच गया दो।
उसके बाद कितना बार लगेगा? सात दूनी चौदह, शेष बच गया जीरो, जीरो नहीं छः, सॉरी। उसके बाद सती आठी छप्पन, चार, फिर जीरो, सात पाँच पैंतीस, पाँच, फिर जीरो। अब कितनी बार लगेगा? सत्ते उनचास, एक, शेष बच गया आपका एक, फिर जीरो, फिर इसी प्रकार आप लगाते चलिए, सात इकाई सात, शेष कितना बच गया? तीन। आप देखिए शेष आपका फिर से तीन से रिपीट होना शुरू हो गया, तीन दो छः चार पाँच एक, और उसके बाद फिर तीन, और फिर यही प्रक्रिया आपका दूर आ जाएगा, दो छः चार पाँच एक, और यह प्रक्रिया आपकी चलती रहेगी। अब इस स्थिति में जो आप देख रहे हैं यहाँ पर दो स्थितियां बन रही हैं। एक स्थिति तो ये है कि जिसमें शेषफल आपका अंत में शून्य आ जाता है, और एक स्थिति ये है जिसमें शेषफल आपको मिलता ही रहेगा, मिलता ही रहेगा, कभी समाप्त होगा ही नहीं, यानी जो पूरी तरह से नहीं कटता है। तो आइए इन दोनों स्थितियों में हम किसे किस कैटेगरी में रखते हैं ये समझते हैं। सबसे पहले इसे समझिए, इसका शेष शून्य हो गया, अर्थात दशमलव के बाद पूरा पूरा आपका विभाजित हो गया, तो इसे हम लोग बोलते हैं शांत, बिल्कुल शांत है ये। और बाकी जो दो स्थिति है ये शांत नहीं हुआ है, अभी ये अपरिमित रूप से लगता रहेगा, कभी समाप्त होने की प्रक्रिया ही नहीं है, बार बार रिपीट होते जाएगा, घूमते जाएगा। तो जो रिपीटेशन हो रहा है उसे हम लोग कहते हैं आवर्ती। कैसा आवर्ती है? शांत नहीं है ये, बिल्कुल अशांत है और साथ ही साथ रेकरिंग है, अर्थात आवर्ती है। इसे हम लोग आवर्ती का नाम देते हैं। इसे भी कौन सा नाम देंगे? आवर्ती कहेंगे, मतलब रेकरिंग, अर्थात बार बार चीजें रिपीट हो रही हैं, समाप्त नहीं हो रही हैं। तो साधारण परिमेय संख्याओं का जब हम दशमलव निरूपण करते हैं तो दो प्रकार का आता है, या तो वो शांत हो जाता है या फिर शांत नहीं होता है तो वो कैसा रहता है? आवर्ती हो जाता है। आइए इन दोनों स्थितियों को हम लिख देते हैं। प्यारे बच्चों, अभी हमने दो स्थितियां देखी हैं। स्थिति एक, वैसी स्थिति जब शेष शून्य हो जाता है, यानी दशमलव के बाद संख्या पूरी तरह विभाजित हो जाती है, तो उस स्थिति में हम वैसी संख्या को, वैसे भिन्न को शांत दशमलव कहते हैं, टर्मिनेटिंग डेसिमल। जो टर्मिनेट हो गया, पूर्णतः विभाजित हो गया, एकदम शांत है। लेकिन आपने एक दूसरी स्थिति भी देखी जिसके हर में सात था, तीन था, उस स्थिति में आपने देखा कि उसका शेष शून्य नहीं होता है, कितना ही बार आप भाग देते जाइए, बल्कि क्या होता है, उसका शेषफल रिपीट होने लगता है। तो उस स्थिति में हम वैसे भिन्न को, वैसे दशमलव को अनवसानी आवर्ती, नॉन टर्मिनेटिंग या अशांत भी आप बोल सकते हैं, टर्मिनेट नहीं होता है, नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग का नाम देते हैं। यानी रेकरिंग का मतलब आवर्ती और आवर्ती का मतलब जो बार बार रिपीट हो जाए। ये दो स्थितियां हैं। हमारे यहाँ संख्याओं में एक और भी स्थिति है, ऐसी स्थिति जिसमें नॉन टर्मिनेटिंग भी संख्या रहे, अनवसानी भी रहे एवं साथ ही साथ रेकरिंग भी ना आए, नॉन रेकरिंग भी रहे, जैसे तैसे यादृच्छिक संख्याएं आती जाएं। जैसे हम यदि आपको लिख दें, समझिए अपने मन से संख्या हम लिख दे रहे हैं जीरो दशमलव one zero one one zero one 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 zero one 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 zero. ये देखिए इस प्रकार की एक संख्या हम लिख दिए। अभी इसमें देखिए कोई भी संख्या रिपीट भी नहीं हो रहा है और ये टर्मिनेट भी नहीं हो रहा। तो क्या ऐसी संख्याएं वजूद में नहीं हैं? बिल्कुल हैं वजूद में। और ऐसी संख्या को हम कहेंगे अनवसानी, अनवसानी और अनावर्ती। अनावर्ती अंग्रेजी में इसे क्या कह देंगे? नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रेकरिंग दोनों। ऐसी स्थितियां आपको बराबर मिलेगी। जैसे आप रूट टू का मान निकालें, निकाल सकते हैं रूट टू का मान, अधिक से अधिक निकालिए, खूब लंबे दूर तक निकालिएगा, आप पाइएगा कि एक दशमलव चार एक चार दो और इस प्रकार से कभी समाप्त नहीं होता है एवं कोई भी संख्या आपका रिपीट भी नहीं होता है, एक निश्चित पैटर्न फॉलो नहीं करता है। तो ऐसी जितनी भी संख्याएं हैं उसे हम लोग नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रेकरिंग में रखते हैं और ऐसी सभी संख्याओं को हम लोग अपरिमेय संख्या के समूह में रखते हैं, अपरिमेय संख्या। और ये जो दो स्थिति है, इन दोनों स्थितियां, ये दोनों स्थितियां जिन संख्याओं में बनती है उसे हम परिमेय संख्या के समूह में रखते हैं।
तो परिमेय या अपरिमेय की यदि पहचान करना हो तो आप उसका दशमलव प्रसार करके भी पहचान कर सकते हैं। यदि दशमलव के बाद इन दो में से कोई एक स्थिति बन रही है तो उसे हम परिमेय संख्या के ग्रुप में रखेंगे। लेकिन यदि स्थिति ऐसी बन रही है कि ना तो दशमलव के बाद वो पूर्ण रूप से कट रहा है और ना ही रिपीट हो रहा है उसका शेषफल, तो उस स्थिति में हम उसे अपरिमेय में रखते हैं। जैसे एक संख्या है पाई, जान पहचान है आपकी? बिल्कुल। इसकी यदि शुद्ध मान हम लिखें तो ये कभी कटने वाला नहीं होता है, तीन दशमलव एक चार एक छः, और ये अपरिमित है, इसका पूरा पूरा सही वैल्यू नहीं ज्ञात किया जा सकता है। और जो ज्ञात होता है वो ना तो शांत है और ना ही रेकरिंग है। तो हम लोग पाई को भी अपरिमेय संख्या के समूह में रखते हैं। इसका मान जो बाईस बटा सात है, जो हम लोगों ने मान लिया है सुविधा के लिए, यदि पूछा जाए कि बाईस बटा सात कैसी संख्या है तो कैसा होगा बच्चों? बिल्कुल इसे परिमेय के ग्रुप में रखेंगे। लेकिन यदि पूछा जाए कि पाई कौन सी संख्या है तो उसे हम लोग रखेंगे अपरिमेय के समूह में। आइए पाई के बारे में थोड़ी और जानकारी लेते हैं। प्यारे बच्चों, पाई से तो आपकी पहचान है। किसे कहते हैं पाई? पाई कांस्टेंट नंबर है और कहा किसे जाता है? किसी भी वृत्त के परिधि और व्यास का जो अनुपात है वही पाई है। तो इसका मान बहुत लोगों ने ज्ञात करने का प्रयास किया है और बहुत दिन से लोग प्रयासरत हैं कि इसका एक सही वैल्यू पता लगे, लेकिन दशमलव के रूप में बहुत लंबी दूर दूर तक का मान हम लोगों ने निकाला है। आपने आर्किमिडीज का नाम सुना है? प्रसिद्ध यूनान के जो हैं काफ़ी प्रबुद्ध व्यक्ति आर्किमिडीज, इनके सिद्धांत आपको भौतिकी में भी मिलेंगे पढ़ने के लिए। इन्होंने ही सबसे पहले बताया कि पाई का जो मान है वह तीन दशमलव एक चार जीरो आठ चार पाँच से बड़ा है, लेकिन तीन दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात से छोटा है। एग्जैक्ट वैल्यू नहीं बता पाए। इसके बाद बहुत लोगों ने प्रयास किया। अपने भारतीय मूल के गणितज्ञ हैं आर्यभट्ट, नाम तो आपने सुना ही होगा। इन्होंने पाई का वैल्यू चार दशमलव प्रसार तक का दिया है। ये कहते हैं कि पाई का मान तीन दशमलव एक चार एक छः है। ये इन्होंने प्राप्त किया है दशमलव के बाद चार अंक तक। हालांकि ये कहते हैं भी और भी ज्ञात किया जा सकता है। अब तो बच्चों हमारे यहाँ एक से एक उच्च क्षमता वाले मशीन हैं एवं कंप्यूटर हैं काफ़ी हाई एक्यूरेसी वाले, उनकी सहायता से भी पाई का मान दशमलव के बाद बहुत अंकों तक निकाला गया है। बहुत का मतलब दशमलव के बाद एक दशमलव दो चार ट्रिलियन, सोचिए जरा, कल्पना कीजिए, इतना अंक तक पाई का वैल्यू ज्ञात किया जा चुका है, लेकिन अभी भी हम लोग सही एवं ठोस नतीजों पर नहीं पहुंचे। तो ये कहानी थी पाई की। तो आप एकदम स्पष्ट हैं कि पाई कैसी संख्या के समूह में है, अपरिमेय संख्या के समूह में है। बाकी यदि कोई संख्या हम लिख रहे हैं उसका वैल्यू के रूप में, वो सब परिमेय में है। तो आपने सीखा कि दशमलव का प्रसार देख करके भी आप बता सकते हैं कि संख्या परिमेय है अथवा अपरिमेय है। इसके बाद अपरिमेय संख्या, यदि हमें दो परिमेय के बीच में से अपरिमेय ज्ञात करना हो, आप तो जानते हैं कि बहुत सारी अपरिमेय संख्याएं भरी, अपरिमित भरी हुई हैं, यदि उसमें से एक दो चार हमें लिखना पड़े तो हम किस प्रकार से लिख सकते हैं। यदि दो परिमेय संख्या दिया गया है तो उसके बीच से अपरिमेय संख्या किस प्रकार लिखा जाएगा, आइए समझते हैं। एक प्रश्न हम लिख रहे हैं बच्चों, जैसे है लिखा हुआ एक बटा सात एवं दो बटा सात के बीच आपको परिमेय संख्या ढूंढना है। दो गो, तीन गो, चार गो, पाँच गो, जितना आप ढूंढ सकते हैं ढूंढिए। के बीच की परिमेय संख्या, सॉरी अपरिमेय के बीच की अपरिमेय संख्या ढूंढना है। अपरिमेय संख्या बताएं। परिमेय तो काफी आसानी से ढूंढ रहे थे हम लोग, कैसे, जोड़ के दो से भाग दे रहे थे। लेकिन यदि परिमेय दिया रहे और उसके बीच से आपको अपरिमेय निकालना है तो आपने जो अभी दशमलव प्रसार सीखा है इसकी सहायता से काफी आसानी से निकाल सकते हैं। आपको इतना तो पता है कि जब हमारा परिमेय संख्या है तो उसका दशमलव प्रसार रेकरिंग में होगा। तो आइए कर लेते हैं। क्या आप एक बटा सात का दशमलव प्रसार कर सकते हैं? क्या आप अपने नोटबुक पर भाग दे लेंगे? आप स्वयं से कीजिए, हम सीधे लिख दे रहे हैं बिना भाग दिए हुए। एक बटा सात का दशमलव प्रसार है जीरो दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात, इस पर रेकरिंग। और एक का जब आप ज्ञात कर लीजिएगा एक बटा सात का, तो दो बटा सात का तो काफ़ी आसानी से लिख सकते हैं। बस इसे आप दुगना कर ले, क्या हो जाएगा, आ, इस प्रकार हम लोगों ने ज्ञात कर लिया दो आठ पाँच सात एक चार। अब देखिए जब इसका दशमलव प्रसार ज्ञात हो गया तो एक चार दो आठ पाँच सात से बड़ा और दो आठ पाँच सात एक चार से छोटा आपको कोई भी संख्या लिख देनी है जो अपरिमेय हो, मतलब जिसका जो दशमलव प्रसार है वो रेकरिंग में ना रहे। अपने मन से आप कुछ भी लिख दीजिए, वो अपरिमेय संख्या ही होगी। और ऐसी बहुत सारी संख्याएं आप लिख सकते हैं। चलिए जैसे हम लिखते हैं, अब बताइए एक चार दो से हमें बड़ा चाहिए तो हम लिख देते हैं जीरो दशमलव एक पाँच। ध्यान देना है कि इससे छोटा भी रहे, जीरो एक पाँच पाँच जीरो एक पाँच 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 जीरो एक पाँच पाँच, इस प्रकार की कोई भी संख्या आप लिख दीजिए। ध्यान ये रखिए कि एक सही पैटर्न में वो रिपीट ना करे, नहीं तो वो फिर परिमेय के श्रेणी में आ जाएगा। और इस प्रकार की कोई भी संख्या आप लिख दें, जैसे हम लिख देते हैं जीरो दशमलव एक छः सात दो आठ पाँच चार जीरो तीन नौ दो एक छः चार पाँच जीरो, इस प्रकार से कोई भी संख्या आप लिख दीजिए जो शांत भी ना रहे और जिस पर रेकरिंग भी ना हो। तो ऐसी कोई भी संख्या यदि आप लिख देंगे तो उसे हम लोग कौन सी संख्या के अंतर्गत रखेंगे? अपरिमेय संख्या के अंतर्गत। इस प्रकार किसी भी दो परिमेय के बीच में बहुत सारी अपरिमेय संख्याएं अपरिमित होती है, अनगिनत होती हैं, उनमें से आप कोई भी दो चार निकाल कर लिख दीजिए, आपका उत्तर हो जाएगा। प्यारे बच्चों, आज की जो कक्षा हुई इसके आधार पर आपके पुस्तक में अभ्यास के लिए प्रश्न दिए गए हैं। तो आप जब तक अधिक से अधिक अभ्यास नहीं करेंगे तो हम लोग बिल्कुल सही जगह पर नहीं पहुंचेंगे। तो हम आशा करते हैं कि आप अधिक से अधिक अभ्यास करें गणित के मामले में, खास करके अपरिमेय संख्याओं को जो संख्या रेखा पर दिखाना है उसे खूब अच्छे से सीख जाएं, एवं परिमेय और अपरिमेय के बीच उसके दशमलव प्रसार से उनका कैसे विभेद करते हैं, कैसे उनको अलग करते हैं, इस बात पर भी आप ध्यान दें। आपके अभ्यास में बहुत सारा दशमलव प्रसार का प्रश्न दिया गया है, साथ ही साथ परिमेय और अपरिमेय पहचानने के भी बहुत सारे प्रश्न हैं। तो आशा है बच्चों कि आप अधिक से अधिक अभ्यास करेंगे। इन संख्याओं के कुछ संक्रियाओं के साथ, संक्रिया मतलब गणितीय संक्रिया, जोड़ घटाव गुना भाग, इनके साथ हम अगली कक्षा में पुनः से उपस्थित होंगे। हम लोग जब इसका अगला भाग देखेंगे तो उसमें सीखेंगे बच्चों वास्तविक संख्याओं के साथ गणितीय संक्रिया किस प्रकार की जाती है एवं इसके कुछ प्रश्न भी। तो आप अपने अभ्यास पुस्तिका पर अधिक अधिक अभ्यास कीजिए, अभ्यास के प्रश्न बनाइए। हम लोग मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।